नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसी सात महत्वपूर्ण बातें या सात महत्वपूर्ण आदतें जो व्यक्ति को संस्कारी बनाती है। जी हाँ दोस्तों, आज के समय में हर एक व्यक्ति को, चाहे वो बच्चा हो, स्टूडेंट हो, व्यक्ति कोई भी हो, अपने जीवन में ये सात महत्वपूर्ण बातें जो है वो निश्चित ही अपनाना चाहिए। इससे उसका शिष्टाचारिता दिखती है, उसको कितना संस्कारी ये बातें दिखती है। तो आइए जानते हैं इन सात महत्वपूर्ण बातों के बारे में कि ये कौन सी सात बातें या आदतें हैं जो व्यक्ति को अपने जीवन में निश्चित ही अपनाना चाहिए। चलिए देखते हैं। सबसे पहली बात मैंने इंपॉर्टेंट यहाँ पे नोट डाउन की है, वह है यहाँ पे देखें कि कभी भी पहली बात जो है हमें व्यक्ति को अपने जीवन में अपनाना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, क्या है कि कभी भी किसी को लगातार एक से अधिक बार मोबाइल फ़ोन नहीं करना चाहिए। कभी भी किसी व्यक्ति को लगातार एक से अधिक बार कॉल नहीं करना चाहिए। जब आप किसी को कॉल करते हैं, मैंने देखा अक्सर, ये मैंने खुद मेरी लाइफ में फेस किया है, महसूस किया है कि कोई व्यक्ति जो है वो बार-बार कॉल करता रहता है। आप किसी मीटिंग में बैठे हैं, पर्सनल कार्य से बैठे हैं, कोई महत्वपूर्ण कार्य आप निभा रहे हैं या पूजन कर रहे हैं या कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ पे आप उस व्यक्ति या किसी का भी कॉल रिसीव नहीं कर सकते, तो हमको बार-बार एक से अधिक बार किसी व्यक्ति को कॉल कर नहीं करना चाहिए और हमको ये समझ लेना चाहिए वो व्यक्ति बिजी होगा, जब फ्री होगा तब कॉल रिटर्न कर लेगा। यदि आप बार-बार कॉल करते हैं तो ये संस्कार आपके अच्छे नहीं है, उसमें उसको गलत मैसेज जाता है। तो महत्वपूर्ण बात, किसी को भी लगातार एक से अधिक बार हमको कॉल नहीं करना चाहिए। ये बात आप सभी को अपने जीवन में अपनाना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात है, उसको समझते हैं। दूसरी बात है, जब तक कि आपसे नहीं पूछा जाए तब तक कभी भी किसी को बिना मांगे सलाह नहीं देना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे महत्वपूर्ण दूसरी बात है, जब तक कि आपसे ना पूछा जाए, यानी कि बिना पूछे किसी को फ्री में सलाह नहीं देनी चाहिए। फ्री मीन्स जब तक कि आपसे नहीं पूछा जाए कि आप भी बताइए, आपके विचार व्यक्त कीजिए, तब तक आपको अपने विचार कितने ही अच्छे हो अपने पास रखना चाहिए। यानी कि बिना बताए या बिना पूछे, बिना मांगे अपनी सलाह किसी को नहीं देना चाहिए, ठीक है। अगला थर्ड बात जो है आपको याद रखना है अपने जीवन में, वह है यदि कोई व्यक्ति आपसे बात कर रहा है, जी हाँ दोस्तों विशेष ध्यान रखेंगे, ध्यान देंगे, यदि कोई व्यक्ति आपसे बात कर रहा है तो उस समय बार-बार अपने मोबाइल फ़ोन को नहीं देखना चाहिए। अक्सर हमने देखा है कि जब हम आ, मैंने कई बार देखा है कि जब कोई दो लोग आपसी में बात कर रहे हैं, कितनी महत्वपूर्ण बात हो, तो बार-बार अपने मोबाइल को आप देखते रहते हैं, उससे बात करते रहते हैं। तो ये आपकी शिष्टाचारता नहीं है, ये अच्छे संस्कार नहीं झलकते इससे। तो हमको क्या करना चाहिए, जब भी कोई आपसे बात कर रहा है तो उसकी आंखों में आंखें डाल के, और सीरियस पॉइंट हो चाहे कैसा ही बात चल रही है, उसको प्रॉपर उसकी सुनना चाहिए, फिर अपनी सुनाना चाहिए, इसके बाद आप मोबाइल का यूज़ कर सकते हैं। तो बार-बार आपको फ़ोन को यूज़ नहीं करना है जब दो लोग या आप किसी से बात कर रहे हैं तब। ये महत्वपूर्ण बात है, आपको अपने जीवन में हमेशा याद रखना चाहिए। अगली बात जो है वो है, गरीबों के बीच में कभी भी अपने धन संपत्ति की बात नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जो गरीब व्यक्ति हैं, वैसे मैं प्रार्थना करता हूँ भगवान से कि जीवन में कोई कभी गरीब ना रहे और गरीबी किसी को देखी ना, मैंने देखी है, मुझे पता है गरीबी का दुख क्या होता है। और मेरी, मैं आपको यहाँ पे खुल के बताऊँगा, मेरी सिस्टर ने देखी है गरीबी क्या होती है। भगवान किसी को ये दिन ना देखना पड़े। तो जब गरीबों के बीच में आप बैठे हो, आप कितने भी धनवान हो, कितनी धन संपत्ति हो, तो कभी भी आपको अपनी धन संपत्ति की बात उन सभी के बीच में नहीं करना चाहिए। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि वो आपसे मांगेंगे, इसलिए नहीं, यदि आप धन की बात करेंगे, शान शौकत की बात करेंगे, उनको वहाँ पर जो है अपने आप में लज्जा होगी, मतलब कि वो अपने आप को नीचा महसूस करेंगे। तो कभी भी अपने जो नीचे हैं गरीब लोग, उनका अपमान नहीं करना चाहिए, वहाँ पे उनको अपमानजनक यह लगेगा। तो कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए, अपमान, ठीक है, अपमान नहीं करना है हमको किसी को। आपके पास जो भगवान कृपा धन है, वैभव है, सब कुछ है, वो हो सके तो उनकी मदद में उपयोग कीजिए, आप घमंड मत दिखाइए। तो कभी भी अपने गरीब नीचे उन बीचों में, गरीब बीच में धन संपत्ति की कभी बात नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो आपसे मांगेंगे, मांगेंगे तो वैसे भी नहीं, लेकिन उनको वहाँ पे अपमान महसूस होगा, ठीक है। अगली बात जो है वो है आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, क्या आपने अभी तक अभी तक अपना घर नहीं खरीदा है। जब आप बैठते हैं, आपने यदि घर खरीद लिया, अच्छे खासे रहना, तो आपके मित्र हैं, दोस्त हैं, तो आपसे कभी नहीं बोलना चाहिए आपको कि क्या आपने अभी तक अपना घर नहीं खरीदा है, या आपने अभी तक अपना घर नहीं बनाया, या आपने आपने अभी तक कार क्यों नहीं खरीदी। ये सारे सवाल आपको कभी भी किसी से नहीं पूछना चाहिए, चाहे वो आप कितना ही घनिष्ठ मित्र हो। जैसे ही आप ये सवाल करते हैं, यदि उसने पास घर नहीं है या घर नहीं खरीदा या उसने कार नहीं खरीदी, उसके दिल पर चोट लगती है, फिर वहाँ से वो आपको बद्दुआ देगा, बोलेगा कि यार वो अपमान महसूस करता है, ठीक है। तो ये सवाल नहीं करना चाहिए और उसमें आपको उसको हेल्प करना चाहिए कि भगवान ऐसा करे या ऐसा काम करो ताकि आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपका जल्द आपका घर होगा, आपकी खुद जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए, हम भगवान से ये प्रार्थना करते हैं। तो ऐसे शब्द उसको बोलना चाहिए। कभी भी क्वेश्चन मार्क लगा के उससे नहीं पूछना चाहिए कि आपने घर क्यों नहीं बनाया, घर क्यों नहीं खरीदा, या आपने कार क्यों नहीं खरीदी। ये सवाल हमको कभी भी किसी व्यक्ति से नहीं पूछना चाहिए, चाहे वो कितना ही करीबी आपका हो। अगला पॉइंट जो है आपको विशेष रूप से याद रखना है जीवन में अपने में, यदि आपने अपने किसी दोस्त या मित्र या रिश्तेदार से कभी कोई धन लिया है, पैसा लिया है, ठीक है, उधार लिया है, तो उसके मांगने से पहले उसको लौटाना चाहिए। ये आपकी ईमानदारी और आपके चरित्र को दर्शाता है। आपने कभी किसी मित्र से, दोस्त से, रिश्तेदार से कभी आपको जरूरत पड़ी, आपने कुछ पैसा ले लिया, उसने बिना कुछ सवाल किए आपको दे दिया, तो आपका ये निश्चित रूप से फर्ज बनता है कि आपको उसको बिना मांगे, बिना उसका इशारा किए उसको खुद से फ़ोन करके खुद से लौटाना चाहिए। इससे आपका क्या शिष्टाचार, चरित्र कितना अच्छा है वो उसकी नज़रों में आपकी वैल्यू बढ़ेगी और नेक्स्ट टाइम जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तो बिना कॉल किए, बिना कुछ पूछे वो तुरंत आपको वह आपकी मदद कर सकता है। और आपने किसी से उधार ले लिया पैसा और बार बार उसको नहीं दे रहा है, वो कॉल कर रहा है, बार बार घर पे आ रहा है, तो आपकी शिष्टाचार जो है आपका चरित्र को दर्शाता है और नेक्स्ट टाइम जब आपको ज़रूरत पड़ेगी वो आपको वो क्या कोई भी आ, आपकी मदद नहीं करेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टाइम जो अगला पॉइंट है वो याद रखना है आपको, सेवन नंबर मैंने जो बताया है कि जब कोई व्यक्ति आपको उसके मोबाइल में, मोबाइल फ़ोन में कोई फ़ोटो या इमेज दिखाता है, जैसे कि मान लीजिए कि मोबाइल है मेरे पास और कोई महत्वपूर्ण कोई इमेज है, कोई मैप है, कोई बात है या फ़ोटो है, कहीं आप गए गए और वो उसमें यहाँ पे ओपन करके आपको दिखाता है कि देखिए मेरे पास ये फ़ोटो है, ऐसा कितना अच्छा फ़ोटो है, सुंदर आया, और आप हाथ में ले लेते हैं, फिर उसको देखते हैं तो देखने के बाद अति सुंदर है या मैसेज है, पीडीएफ है, कोई पढ़ लिया और तुरंत उसको फ़ोन को वापस कर देना चाहिए। या बोले कि यार वो वाला फ़ोटो दिखाओ, तो उससे बोलना चाहिए कि भाई आप ये वो चीज़ और दिखाओ। आप लेके आप खुद को स्वाइप नहीं करना है, लेफ्ट राइट आपको खुद नहीं करना अपने हाथों से उस दूसरे व्यक्ति के मोबाइल में। हो सकता है लेफ्ट एंड राइट में उसके कुछ पर्सनल फोटोस हो, वो आपको नहीं दिखाना चाहे या देख ले तो वहाँ पे आपको जो है कि यहाँ पे आपका शिष्टाचार नहीं, आपकी आपकी चरित्र, अच्छा चरित्र आपका शो नहीं होगा। मतलब कि वो बोलेगा कि यार ये व्यक्ति इसका चरित्र सही नहीं है, कैरेक्टर सही नहीं है। तो आपको कभी भी कोई व्यक्ति आपके मोबाइल में जब वो फोटो दिखाता है तो खुद से स्वैप नहीं करना उसके मोबाइल को। ये भी हमको विशेष रूप से हमारे जीवन में बातों का ध्यान रखना। देखिए भगवान ने जो जीवन दिया, जीवन यात्रा है, ये एक बहुत पग पग पर हमको फूंक फूंक कर, जैसे ही हमारे बड़े बूढ़े जो कहते हैं, सम्मानीय जो लोग हैं, जो ज्ञानी लोग हैं, वो कहते हैं कि जीवन एक जिसको चलने की कला आ गई वो उसने सारे तीर्थ कर लिए। तो हमको जीवन में कैसे चलना है, किन बातों का ध्यान रखना है, इन सभी को विशेष रूप से ध्यान रखते हुए जीवन में आगे नहीं बढ़ते हैं तो फिर भगवान भी साथ देते हैं और आप दिन दूनी रात दूनी तरक्की करते हैं, तरक्की की राह पे चलते हैं। बट हमारे शब्दों पर और हमारे नेचर पर, हमारी चरित्र पर, इन सभी पे हमको किस तरीके का व्यवहार पर करना चाहिए, दूसरों के साथ कैसा व्यवहार नहीं करना, इन सभी को बातों का हमारे जीवन निश्चित ही हमको ध्यान रखना चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से ये हमने आपको सीखने को बताया, आपको अच्छा लगा होगा जो हमने सेवन आदतें बताई। और आप चाहते हैं इस प्रकार की और नॉलेजेबल जीवन की राह कैसे जिए हम, जीवन में कैसे चले, इससे रिलेटेड और अन्य वीडियोस भी चाहते हैं तो निश्चित ही कमेंट करें। हम इस टॉपिक से या इस टाइप की और भी वीडियो सीरीज इस चैनल पर आपको पब्लिश करके बताएंगे, ताकि हम सभी लोगों का नॉलेज बढ़े, मोटिवेट हों और जीवन में अच्छे अच्छे काम करने की ओर हम आगे, हम और हमारी जनरेशन आ रही है वो आगे बढ़े। तो वीडियो लेंथी हो जाएगी, वीडियो स्टॉप करेंगे। आई होप आपको बताएगा ये सभी सात आदतें आपको अच्छी लगेगी, निश्चित ही आप अपने जीवन में अपनाएंगे। और फिर भी आपके मन में किसी प्रकार की दुविधा है, शंका है तो निश्चित ही कमेंट करें, हम इससे रिलेटेड और अन्य वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। वीडियो स्टॉप करेंगे, मिलेंगे इसी प्रकार की अगली एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।